कई बच्चे पूछते हैं कि सर अच्छी राइटिंग जरूरी है, तो अच्छी राइटिंग भाई हाँ इतनी तो अच्छी होनी चाहिए कि पढ़ने में आ जाए। तो राइटिंग पे, कंटेंट पे, दोनों चीजों पे तुमको फोकस करना है। क्या लिख रहे हो, कैसे लिख रहे हो, दोनों चीजें मायने रखती हैं। अच्छा अच्छा लिखोगे, सही बातें लिखोगे, मार्क्स मिलेगा। अच्छी बातें लिखोगे बट राइटिंग हौच पौच होगी तो कहीं देखो, राइटिंग का मतलब ये नहीं कि मैं कह रहा हूँ कि थोड़ा कम अच्छी है तब भी नहीं, बट इतनी तो अच्छी हो कम से कम पढ़ते तो बन जाए। मान लो तुमने लिखा, टीचर को पढ़ने में नहीं आ रहा है क्या लिखा है, मार्क्स कट होंगे वहां पे। तो ये चीज का ध्यान रखना भाई, धीरे धीरे लिखना, कम लिखो अच्छा लिखो। तुम भले 200 वर्ड का लिख देना, ठीक है, मतलब दो ही पेज का लिख देना, लेकिन अच्छा ढंग का लिखना तो तुमको ज्यादा मार्क्स मिलेंगे। और वहीं गिचपिच करके लिखोगे मार्क्स वार्क्स नहीं कटेंगे बेकार में मार्क्स। सर बॉल पेन से ही Exam देना होगा। अच्छा एक चीज और भाई समझ लो, अभी Exam जब तुम्हारा होगा तो एक्स्ट्रा पेन्स लेके जाना। एंड बहुत से बच्चों का सवाल ये है कि Black से लिखना है कि Blue से लिखना है। तो एक चीज याद रखो, ICSE बोर्ड में क्वेश्चंस तुम्हें लिखने होते हैं, क्वेश्चंस तो वैसे लिखने नहीं है, क्वेश्चंस के लिए Black पेन यूज करते हैं क्वेश्चंस के लिए, और आंसर्स के लिए we use blue pen. Answer लिखने के लिए Blue पेन का इस्तेमाल करते हैं। एंड कई बच्चे मुझे बता रहे थे कि सर Black पेन से इस बार लिखना होगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो Black Dot Pen से तुमको एंट्री फिल करनी होगी, जहां पे तुमको नाम लिखना होगा, अपना रोल नंबर लिखना होगा, ये सारी चीजें जो कही जाती हैं ये सारी तुमको भरनी होंगी Black Dot Pen से, ठीक है। ये ध्यान रखना, ये रूल होता है। Black Dot Pen लेके जाना, लेकिन काहे के लिए, अपनी एंट्रीज फिल करने के लिए, एंट्री भरने के लिए। बाकी Exam की कॉपी में आंसर जो लिखोगे वो तुम्हारे अलग, उसके लिए लेके जाना Black या Blue. Black तो चलो क्वेश्चन तो लिखना नहीं है, इसका कोई मतलब नहीं है। Blue से लिखोगे तो थोड़ा अच्छा रहेगा। पूरी कॉपी काली काली होगी, एग्जामिनर को मतलब एक तरह से देखने में भी काला काला वो अच्छा भी नहीं लगता देखने में, इसीलिए Blue पेन का यूज करना आंसर्स को लिखने में। और दूसरी चीज, यहाँ पे एक तुम लोग को टिप मैं दे रहा हूँ, आंसर लिखने के लिए Gel Pen का यूज करना, ठीक है। इसके लिए तो Dot Pen इस्तेमाल करोगे एंट्री करने के लिए, लेकिन आंसर्स लिखने के लिए Gel Pen का इस्तेमाल करना। Gel Pen से राइटिंग अच्छी आती है। हो सकता है कोई कहे कि Dot Pen से मेरी अच्छी आती है, बट मैंने पर्सनली because Gel Pen में बहुत ही स्मूथ ऐसे फ्लो होता है, हाथ दर्द नहीं होता, ठीक है, आराम से लिख पाओगे, हाथ दर्द नहीं करता, बहुत आराम से लिख पाते हो Gel पेन्स का यूज करके। तो Gel पेन्स का यूज करना, राइटिंग अच्छी होगी और साथ में तुम्हारा हाथ भी नहीं दर्द होगा। Gel अलाउड नहीं है, किसने कहा अलाउड नहीं है? एक तुम लोग को पता है, एक चीज तुम लोग सोचते नहीं हो, ऐसे ही बस हवा हवाई तुम लोग का हो जाता है। एक तुम्हारा होता है जिसमें थिक इंक होती है, पतली सी रिफिल होती है इस तरह, और इसमें आगे अंदर अगर देखा होगा तो इस तरह यूं निब लगी होती है, और इसके अंदर अगर इसको जूम करके देखोगे ना तो इसके अंदर यहाँ पे एक बॉल इस तरह होती है, जब लिखते हो तो ये इसी बॉल से इंक आती आती है और इस बॉल से लिखता जाता है। ये तुम्हारा होता है Dot Pen जिसको कहते हो।
एक दूसरा आता है Gel Pen. Gel Pen में क्या होता है, रिफिल मोटी होती है इस तरह, इसमें ये भी थोड़ा सा ऐसे बड़ा होता है और यहाँ पे बॉल भी तुम्हारा जो अंदर होगा वो भी बड़ा होगा। इसमें तुम्हारी जेल वाली इंक भरी होती है, पतली इंक, ठीक है। इसमें तुम्हारी जेल इंक भरी होती है या ऊपर इंक के ऊपर जेल होता है, बस इतना ही फर्क होता है। यहाँ पे जेल होता है, अंदर इंक भरी होती है, जेल उसको पुश करता रहता है नीचे इंक को, और इंक इसमें पतली होती है। इतना ही फर्क होता है ना जेल में और थिक इंक वाले में। कभी कभी थ्रोएबल वाला भी आता है, एक इसका थ्रोएबल वर्जन भी होता है जिसको फेंक देते हैं यूज एंड थ्रो। ये दोनों ही तुम्हारे करेक्ट टर्म इन दोनों का होता है बॉल पॉइंट पेन। ये दोनों ही बॉल पॉइंट पेन है, ये भी ये भी, चाहे जेल बोलो चाहे थिक इंक वाला बोलो, ठीक है। और थ्रोएबल वाला जो तीन रुपए का आता है, तीन या चार रुपए का, यूज एंड थ्रो होता है। एक दूसरा रिफिल वाला भी आता है Dot में, और एक जेल में आता है, जेल मतलब ये मोटी इंक वाला। तो ये सारे ही तुम्हारे बॉल पॉइंट पेन है, ये सब Exam में यूज कर सकते हो। ये कोई वो नहीं होता कि यहाँ पे तुम यूज कर रहे हो वही वाला थिक इंक वाला इस्तेमाल कर रहे हो, इसमें हाथ दर्द हो जाता है, ध्यान रखना। इसमें तुम्हारा पेन हो जाएगा हैंड में, पेन इन हैंड, अगर तुम लंबे समय तक इससे लिखोगे इन लॉन्ग राइटिंग। अगर तुम ज्यादा लिखोगे तो इसमें तुम्हारा हाथ दर्द हो जाता है, इसमें जो थिक इंक वाला होता है। और जेल में अगर कभी लिख के देखा है ना, ये वाला जेल जैसे है, इससे जब लिखते हो तो इससे राइटिंग जरा देखो, दिख नहीं रहा होगा तुम लोग को सीधा सीधा, लेकिन इससे लिखा है, ये जेल से लिखा है मैंने। और जेल भी क्या है, बॉल पॉइंट ही तो है ये भी। कोई सा भी तुम पेन यूज करना, लेकिन मेरी अगर तुम मानोगे तो ये वाला लेना, भले मोटा पेन मत लो, मैं नहीं कह रहा हूँ ये मोटा वाला पेन लो, एक पतला भी Gel Pen आता है, लेकिन जेल वाली इंक वाला यूज करोगे ना, आसानी से लिख पाओगे, हाथ दर्द नहीं होगा, बहुत आराम से मक्खन की तरह चलता है। No pain in hands in long writing, इससे लिखते लिखते हाथ दर्द कर जाएगा इसमें, जो मोटी थिक इंक वाला आता है। ये दोनों ही बॉल पॉइंट होते हैं, ठीक है। बॉल पॉइंट इसमें भी होता है, ये भी, इसमें भी बॉल पॉइंट है आगे, ये जो बॉल लगी होती है छोटी सी, this is ball point, ये दोनों ही बॉल पॉइंट पेन है। और तुम्हारे इंस्ट्रक्शंस में अगर तुम पढ़ना, ये तुम्हारा इंस्ट्रक्शन है टाइम टेबल का, इसमें ये देखो, देखो दिया हुआ है ये चीज, यहाँ पे पढ़ो, यहाँ दिया हुआ है इंस्ट्रक्शंस में साफ साफ, all entries on the answer booklet are to be made with black blue ball point pen, ball point pen है, और इवन तुम फाउंटेन पेन भी इस्तेमाल कर सकते हो, ऑल्सो फाउंटेन पेन, तुम फाउंटेन भी यूज कर सकते हो और कोई सा भी यूज कर सकते हो। सर टीचर्स मना करते हैं gel pen because gel pen can be washed out with water, because यहां से साउथ जाते। अच्छा ध्रुव एक बात बताओ, एक बात बताओ, ये रीजन तुम्हें लगता है वाजिब है? अगर पानी बरसेगा, अगर पानी बरसा, अगर बारिश हो गई तो कॉपी बचेंगी क्या? कॉपी तो तुम्हारा पेज जो होता है, पेज भीग के बच जाएगा क्या? और जो यही बात ये इसमें दिखाते हैं, ये दिखेगा नहीं तुमको, ये मैं दिखा देता हूँ। ये देखो, इसमें लिखा है वाटर प्रूफ, ये पता नहीं दिख रहा होगा कि नहीं, इसमें वाटर प्रूफ इंक लिखा हुआ है, इसमें लिखा रहता है वाटर प्रूफ। कोई सा पेन तुम लो, इंक उसमें वाटर प्रूफ ही आजकल आती है। जो ओरिजिनल पहले से रिफिल पड़ी होती है वो वाटर प्रूफ इंक होती है, तुम कोई सा लो। तो ये अफवाह है, टीचर्स जो बता रहे हैं, देखो खुद देख लो, तुम खुद देख लो, यहाँ पे देख लो, all entries in the answer booklet are to be made by black blue ball point pen. Ball point pen बोला है, ये दोनों हो सकते हैं। बॉल पॉइंट पेन का मतलब कोई सा भी, चाहे तुम जेल वाला यूज करो, जेल भी तुम्हारा बॉल पॉइंट पेन ही है, उसमें भी बॉल पॉइंट लगा होता है, चाहे तुम गाढ़ी इंक वाला यूज कर लो जो यूज एंड थ्रो वाला आता है। मेरे पास दोनों है, मैं दिखा देता हूँ। ये भी बॉल पेन है, बॉल पॉइंट पेन है, और ये भी बॉल पॉइंट पेन है। ये जेल वाला है, मोटी रिफिल इसमें देखो पड़ी है, ये वाला यूज एंड थ्रो वाला है, चाहे तुम इसका इस्तेमाल करो। इसमें हाथ दर्द कर जाएगा, इसमें हाथ दर्द नहीं करेगा। इसमें आराम से राइटिंग अच्छी बनती है, हाथ नहीं दर्द करता है। और सोच के देखो, जहां दो घंटा लगातार तुमको लिखना है, हाथ दर्द अगर हो गया ना, पेपर तुम्हारा अच्छी राइटिंग नहीं आएगी, खराब भी हो जाएगा। इसलिए कोशिश करना जेल से लिखना, मतलब मेरा एडवाइस यही रहेगा, बाकी तुम्हारा मन। लिख के देख लो, अभी अभी दो दिन है, लिख के देखना। तुम Gel Pen खरीद लो, जेल से लिख के देखो लगातार कम से कम एक घंटे तक, इससे लिख के देखो, इससे और इससे लिख के देखो, पता लग जाएगा किसमें हाथ दर्द करता है किसमें नहीं करता है। और बाकी देखो एक और चीज भी दी हुई है, तुमने इसमें पढ़ा होगा अभी, इसमें यह भी दिया है तुम फाउंटेन पेन भी इस्तेमाल कर सकते हो। Even you can use fountain pen जिसमें इंक पड़ती है ऊपर से, इवन तुम उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन उसमें टाइम वेस्ट होता है, उसमें बार बार इंक तुमको डालनी पड़ेगी, उसमें टाइम वेस्ट होगा। तुम ये डाल सकते हो, जेल वाला या फिर Dot वाला। बाकी मैंने बता दिया इससे लिखने में हाथ दर्द नहीं होता है, क्योंकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जब लगातार लिखना होता है ना दो घंटे तक, तब हाथ दर्द करता है। जब जोर लगा के लिखना पड़ता है, इसमें जोर बहुत लगता है, इसमें इंक जल्दी निकलती नहीं है Dot वाले में, और इनमें निकल जाती है। जेल वाले जो होते हैं ना ये, इसमें इंक पतली होती है तो ये लिखते बनता है इनसे आराम से, इसमें हाथ नहीं दर्द होता है, ग्रिप भी होती है, हाथ भी नहीं दर्द होता। इस वाले में हाथ दर्द कर जाता है, गड़ो गड़ो के लिखना पड़ता है एकदम फोर्स लगा के मेहनत करके, ये चीज़ है। ये देखो, अच्छा एक और पॉइंट यहाँ पे पढ़ लो, मुझे दिख गया, ये भी देख लो, तुम ही लोग के लिए पॉइंट्स होते हैं सारे। Remember that neat handwriting and spelling will be taken into account. पढ़ो, जो तुम लोग पूछते हो ना सर राइटिंग मायने रखती है, देखो दिया हुआ है, remember that neat handwriting, board ही कह रहा है अपने इंस्ट्रक्शन में, नीट हैंडराइटिंग मायने रखेगी and spellings will be taken into account. तो ये सारी चीजें हैं। और बाकी देखो यही सब कहा गया है कि यहाँ पे बॉल पॉइंट पेन का यूज करना है फॉर राइटिंग योर आंसर्स। तुम कोई सा भी यूज कर सकते हो, Black भी यूज कर सकते हो, देखो दोनों ही चलते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है use, you may use black और Blue, बट मैं क्या सजेस्ट करूंगा Blue वाला चूज करना, Blue से करना, Blue से ज्यादा अच्छा लगता है कॉपी में। फिर उसके बाद में अगली चीज क्या है, दैट आंसर्स लिखने के लिए तो ये, और पेंसिल्स का यूज करके तुमको डायग्राम बनाना है। पेंसिल में भी used only for diagrams, diagram जो बनाओगे वो पेंसिल से बनाओगे, ये सारी चीजें हैं। और बाकी कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस तो नहीं ले जा सकते हो, ये तो साफ साफ सबको पता होगा ये चीज़, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो मैंने सोचा तुम्हें बता दूं। बाकी वो वाटर प्रूफ वाला तो मैंने बता दिया कि वाटर प्रूफ तुम्हारी जेल वाली भी होती है तो उससे कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। और बाकी बारिश होगी तो सीधी सी बात है, पहले कॉपी भी तो बर्बाद होगी, वो तो अलग ही केस है। ऐसा तो है नहीं खुली कॉपियाँ जाती हैं, जाती होंगी उसमें पूरा ट्रक में भर के जाती होंगी डाले में <laughs> ठीक है, तो बंद जगह पे जाएंगी, कार वार में भर के जाएंगी, कार में तुम्हारी बारिश का पानी नहीं जाएगा। अपनी सहूलियत देखो, पतली इंक वाले पेन से लिखोगे, Gel Pen से लिखोगे, हाथ दर्द नहीं होगा, लंबे समय तक लिख पाओगे, अच्छा इससे लिखोगे हाथ दर्द नहीं होगा, दिमाग अच्छे से काम करेगा। हाथ दर्द करने लगेगा, दिमाग फ्रस्ट्रेट हो जाता है लिखते लिखते, हाथ दर्द कर गया कौन लिख, थोड़ा टाइम तुमको रेस्ट लेना पड़ेगा, फिर हाथ को आराम दोगे। कई बच्चों का ये भी रहता है कि Watch कौन सी पहन के जाएं, सिंपल वैसी वाली लेके जाना, दादा पर दादा वाली जो सबसे सिंपल कांटे वाली होती थी वही अलाउ होगी, फैंसी Watch भी अलाउ नहीं होती है, नो फैंसी Watch, सिंपल ही Watch वहां पे लेके जा सकते हो, ठीक है भाई। तो इन सब बातों का ध्यान रखना। घड़ी पहन के जा सकते हो, मैंने खुद पहन के दिया है Exam, लेकिन कौन सी फैंसी नहीं होनी चाहिए, डिजिटल नहीं होनी चाहिए, सिंपल कांटे वाली होनी चाहिए, सिंपल प्लेन, कोई उसमें तमाशा नहीं होना चाहिए। छोटी घड़ी हो सिंपल सी, वो पहन के जाने को मिलेगा। ना अलाउ हो कुछ नहीं, अपनी आस्तीन में छुपा लेना, अंदर जाके वो कोई नहीं कहेंगे, बाहर का एग्जामिनर कुछ नहीं कहता है, स्कूल वाले भले कहें कि नहीं ये नहीं होनी, लेकिन प्लेन वाली होगी तो अलाउड होती है, डिजिटल या फैंसी वाली होगी तो उतरवा ली जाएगी। सो, एक और चीज, Water Bottle ट्रांसपेरेंट वाली ले जाना, ये लेके जा सकते हो, ये अलाउड होता है, ठीक है, पानी कोई नहीं छीन के रखेगा, लेकिन ट्रांसपेरेंट बॉटल होनी चाहिए, और ट्रांसपेरेंट मतलब आर पार जिसमें दिखे और एनी लेबल के बिना, ये वाली लेके जा सकते हो, ठीक। और छोटी लेके जाना, ये मत करना कि दो लीटर की उठा के ले गए ना, छोटी बोतल लेके जाना, मैक्सिमम एक लीटर, मैक्सिमम वन लीटर। और दूसरी चीज भाई ये भी ध्यान रखना, नो शेयरिंग, शेयरिंग नहीं करनी है पानी की, नो शेयरिंग। जो लाएगा वो अपना पिएगा, जो नहीं लाएगा वो नहीं पिएगा। सब लोग अपना अपना लेके जाना पानी, क्योंकि बीच में मांगोगे तो उसमें वो चीटिंग में आ जाता है, इधर उधर तुमको बात नहीं करनी है। नो शेयरिंग, सीधे अपना पानी लेके जाओ, बॉटल पियो। कलर से मायने नहीं रखता, ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंट कलर कोई भी हो, लेकिन ये नहीं कि एकदम डार्क वैसी है, जैसे ऐसी ले जा सकते हो, इस तरह की ले जा सकते हो। इसको मैं नाम छुपा लूं वरना फिर कहोगे तुम लोग ब्रांडिंग कर रहे हो, कि यहाँ पे इस तरह की ले जा सकते हो, इसका लेबल हटा देना, इस तरह की लेके जा सकते हो, ओके, इस तरह की लेके जा सकते हो, इसका लेबल फाड़ देना, सिर्फ बॉटल होनी चाहिए, लेबल हटा के पूरी प्लेन बॉटल हो जाए, प्लेन बॉटल लेके जा सकते हो। या फिर कोई जो पानी की आती है एक्चुअली पानी वाली खरीद लो, अगर इसमें तुमको ऑकवर्ड फील हो, इसमें शर्म आए, तो फिर एक काम करना, पानी की बॉटल अलग से नहीं आती ट्रांसपेरेंट वाली, खरीद लेना। Pouch भी अलाउड होता है, पेन के लिए Pouch अलाउड होता है, लेकिन Pouch भी कोशिश करना उसमें कुछ भरा ना हो। Pouch ले जा सकते हो, Pouch क्या बॉक्स, Pouch और बॉक्स ले जा सकते हो पेन्स रखने के लिए, फॉर पेन।
इतना तो सब ले जाएंगे, पेन पेंसिल जेब में तो रख के जाओगे नहीं, तो Pouch ले जा सकते हो। बस ये है कोशिश करना उसके अंदर कुछ चिट ना हो, ये चेक कर लेना। और एक और भाई बात, कई बच्चे ये करते हैं, देखो जब Exam में फर्स्ट डे जाओगे तो Exam में ये बात का ध्यान रखना, जब Exam देने से पहले जब बाहर असेंबली में होगे अपनी पॉकेट्स अच्छे से चेक कर लेना, प्लस अपने जेबें हो गई और बॉक्स में दो चीजों का चेक करना, check for chits, any paper, कोई चिट हो चिट ना भी हो, तुम्हारा, अ, क्या कहते हैं टोकन हो गया साइकिल वाइकिल का, चलो टोकन तो अपने Pouch में रख सकते हो तुम, वो दिखा देना कि हमारी स-, बाइक का टोकन है या जो भी है। और कोई भी चिट नहीं होनी चाहिए, इवन तुम्हारा प्रीवियस डे का पेपर भी नहीं होना चाहिए, ये भी ध्यान रखना, not even, not even previous day paper. अगर पिछले दिन का पेपर भी रखा है वो भी चीटिंग मटेरियल माना जाता है, not even previous day paper, वो तुमको निकाल देना है। वो अगर स्कूल लेके आ गए हो तो वो अपने बॉक्स से अपनी जेब से निकाल देना है, वो तुमको लेके नहीं जाना है, ठीक है। इन छोटी छोटी बातों का ध्यान देना। और बाकी कोई पेन ड्राइव तुम्हारी जेब में नहीं होनी चाहिए और कोई चीज़ें नहीं होनी चाहिए, बस तुम अपनी बाइक की चाबी रख सकते हो अगर बाइक से गए हो तो। बाकी कोशिश करना कन्वेंस से जाओ तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और बाकी कोई चीज़ लेके मत जाना ऐसी वैसी, कोई ज़्यादा सिक्के नहीं ले जा सकते हो, नो कॉइन्स, कोशिश करना कॉइन्स वगैरह मत लेके जाना, because check हो जाएंगे, निकलवा दिए जाएंगे, ठीक है। और बाकी और हो गया तुम्हारा हैंकी में चेक कर लेना, अगर रुमाल लेके जा रहे हो हैंडकरचीफ में चेक कर लेना, इसमें कोई कागज वागज ना हो, ये ना हो कि हैंकी तुम्हारा खोला गया उसमें से कागज सारे निकल रहे हैं, इसमें तुम्हें सीधे निकाल दिया जाएगा बाहर। तो ये तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तुम्हें ये सब सारी चीजें चेक करके आगे जानी है। जब वहां पे अंदर जाओगे जब Exam देने, तो वहां पे अपने आसपास सीट के चेक कर लेना भाई, चिट्स वगैरह ना पड़ी हो, क्योंकि ये सब चीजें बहुत मायने रखती हैं। अगर पकड़ लिए गए ना तो वहां पे तुम्हारे ही टाइम वेस्ट होगा, सब Exam अपना लिखते रहेंगे, किसी का टाइम बर्बाद नहीं होगा, तुम्हारा टाइम बर्बाद होगा, तुमको पकड़ लिया जाएगा। हो सकता है पहली बार में निकाले ना, इतने हार्श नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी तुम्हारा ही टाइम वेस्ट होगा। तो कोशिश करना भाई सजग रहना, थोड़ा होशियार रहना। पहले दिन तुम, अ, मतलब होता नहीं घबराए हुए रहोगे, पहले दिन घबराहट होती है, लेकिन फिर भी उस घबराहट में तुम्हें सेंस नहीं खोने हैं। अपने सेंसेस ऑन रखना और आसपास की चीजें देखे रहना भाई कहाँ क्या हो रहा है, तुम क्या क्या लाए हो। और यहाँ पे admit card अपना जरूर से चेक कर लेना, एक और ये इंपॉर्टेंट चीज, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा most important, check your admit card. जब admit card मतलब चेक कर लेना कि लाए हो कि नहीं लाए हो, घर से निकलने से पहले भी, स्कूल जाने के बाद भी, जब वहां बैठोगे तब भी। admit card के बिना तो भाई काम ही नहीं होना। admit card plus pens लाए हो कि नहीं, पेन वर्किंग है कि नहीं, पेन चल रहे हैं कि नहीं, एक्स्ट्रा पेन्स भी तुमको रखने हैं। ये दो तीन बातें हैं जो मुझे लगा बतानी चाहिए तुम बच्चों के साथ, because पहली बार तुम लोग Class 10 का boards exam देने जा रहे हो, सो सबके लिए फर्स्ट एक्सपीरियंस है ये। इन द Exam हॉल जब अंदर जाओगे तो वहां पे तुम्हारा रोल नंबर प्रिंटेड होता है, ध्यान देना उस चीज़ पे। admit card में जो तुम्हारा रोल नंबर दिया होता है वो तुम्हारा टेबल पे इस तरह पर्ची चिपकी होगी, टेबल पे यहाँ पे एक पर्ची चिपकी होगी, उस पर तुम्हारा रोल नंबर लिखा होता है, यहाँ पे रोल नंबर लिखा होगा, तो तुम्हें देख बता दिया जाएगा, हाँ ये मतलब जाओ बैठो जाके, तो यहाँ पे रोल नंबर अपना चेक कर लेना, जिस सीट पे तुम्हारा रोल नंबर दिया होगा वहां जाके तुमको बैठ जाना है, ठीक है। ये होता है, ज्यादातर सीक्वेंस में ही होता है, शुरुआत से शुरू होगा पहली रो से वन टू थ्री इस तरह करके, जो तुम्हारा admit card में रोल नंबर होगा उसके सीक्वेंस में ये होगा। तो सीक्वेंस अपना देख लेना और चुपचाप जाके अपनी सीट पे बैठ जाना। सिंगल सिंगल सीट्स होती हैं, कोई जुड़ी सीट्स नहीं होंगी, सब अलग अलग होंगी। और सीट्स के बीच में डिस्टेंस भी होता है, एक सीट यहाँ है तो दूसरी सीट इधर होगी, आगे वाली सीट और पीछे वाली सीट, ऐसे ऐसे होती हैं सीट्स, चिपकी सीट्स नहीं होंगी। और दूसरी चीज़ ये भी कि जहां बैठोगे उसके आसपास का एरिया भाई देख लेना, ड्रॉर चेक कर लेना। अगर किसी की मेज में जहां पे Exam दोगे वहां पे ड्रॉर होगा मेज में, तो जरूर से चेक कर लेना डेस्क में अपनी कि ड्रॉर में कुछ रखा ना हो, ठीक है, क्योंकि रख जाते हैं बच्चे। और दूसरी चीज, कभी कभी इस पे कुछ लिखा होता है, लिखा हुआ चेक कर लेना, कुछ लिखा हुआ तो नहीं है पहले से, ये चेक कर लेना, ये भी चीटिंग माना जाता है। तो अगर कुछ लिखा हो तो या तो उसको मिटा देना इरेजर से, इसको इरेज कर देना, इरेज it, और अगर ना इरेज हो तो टीचर को बुला के दिखा देना, सर ये पहले से लिखा हुआ है टेबल पे, ठीक है। ये सब बोलने में आगे रहना, वरना बाद में फंस जाओगे, Exam बेकार हो जाएगा वहां पे, <laughs> ठीक है। और अपने पेपर पे कुछ मत लिखना, पेपर पे अगर लिखोगे तो वो चीटिंग माना जाता है, because तुम पेपर्स पास कर सकते हो। तुमसे शायद बता दिया जाएगा कि पेपर पे अपना रोल नंबर ऊपर लिख दो, ये कहा जाता है कि अपने Exam क्वेश्चन पेपर पे अपना रोल नंबर ऊपर लिख दो ताकि पता रहे कि ये तुम्हारा पेपर है, तो इसीलिए अब ये करा जाता है ये सब चीज़ें। कार्डबोर्ड मत लेके जाना, वहां पे डेस्क ही तुम्हारी अच्छी होगी उसी पे लिख लिख सकते हो, कार्डबोर्ड मत लेके जाना। कॉपी तुम्हारी मोटी होती है, कॉपी तुम्हें सिंगल मिलेगी, याद रखना। अब यहाँ पे बी हुई कॉपी का कोई सिस्टम नहीं होता, सिंगल कॉपी मिलती है, मोटी होती है, और उसी में एज अ रजिस्टर की तरह इतनी मोटी होगी लगभग, तो उसी पे ही लिख सकते हो। नो कार्डबोर्ड, कार्डबोर्ड वगैरह मत लेके जाना। राइटिंग पैड अलाउड नहीं होगा भाई। सर हम लोग admit card को लैमिनेशन, हाँ लैमिनेशन करा सकते हो, ये अच्छा पॉइंट है। admit card को भाई अपना अगर सेफ रखना है तो admit card को लैमिनेशन करा लो, उस पर देख लेना, साइन वाइन अगर कहीं करना हो तो कर लेना पहले से। वॉर है क्या सर इतने रूल्स? Exam भैया जंग तो है ही है तुम लोग की। <laughs> Class 10th का Exam जिंदगी में एक ही बार दोगे, याद रखना। ये जो Class 10th board exam है ये लाइफ का वन टाइम है, एक बार पहली बार ही आ रहा है, जिंदगी में एक बार के लिए है, कहते नहीं है once in a life time moment है ये। तो एक बार ही आज दोगे Exam और ये हमेशा के लिए तुम्हारे मार्कशीट में छप जाएगा। मार्कशीट जब मिलेगी ना, अभी जब Exam दे के आओगे, जब रिजल्ट मिलेगा, तो ये जो 10th की मार्कशीट होती है हर जगह लगेगी, ये सब जगह, जब एडमिशन करोगे तब वहां लगेगी, जब कहीं जॉब दिखा मतलब जॉब लेने जाओगे वहां पे मार्कशीट लगेगी, ये तुम्हारी छप जाती है। This exam is once in a life time, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो इसके रूल्स और इसमें तुम क्या करके आ रहे हो ये जिंदगी भर तुमको याद रहेंगे, ध्यान रखना। ये एक ही बार छपेगी और जिंदगी भर के लिए यही यही तुम्हारी चलेगी, ठीक है, हर जगह काम आती है। तो कोशिश करना कुछ ऐसा कर देना, जब फोटो खिंचाते हो तो हंस के नहीं खिंचाते हो चीज करके, तो इसीलिए ये जो तुम्हारी फोटो आएगी मार्कशीट की, ऐसा कर जाओ कि ये तुम्हारी स्माइलिंग मार्कशीट आ जाए, इसको देख के हमेशा तुम स्माइल करो, ये सोच लो। जितना अच्छा बेस्ट परफॉर्मेंस, जितना बेस्ट तरीके से आंसर्स करके आ सकते हो, बेस्ट Exam दे सकते हो, अपना बेस्ट दे दो, हंड्रेड परसेंट दे दो। ये मार्कशीट अच्छी आ गई ना, तुम्हारे पेरेंट्स के चेहरे पे खुशी आ जाएगी, तुम्हारे चेहरे पे खुशी आ जाएगी, और जब भी तुम इस मार्कशीट को देखोगे वहां पे तुम मुस्कुरा के ही इसको देखोगे। तो कोई डिप्रेस होने की बात नहीं है, Exam है, Exam है, but once in a life time है, तो जी कर Exam दो, पूरा एकदम होता नहीं है फुल पॉजिटिविटी के साथ अच्छे से Exam दो। और पहला Exam कोशिश करना इंग्लिश लैंग्वेज का अच्छा करके आना। पहला Exam तुम्हारा अच्छा होगा, कुछ ऐसा मत करना वहां पे बेकार में फंस जाओ। अच्छे से Exam करके आओगे, पहले दिन मूड अच्छा रहेगा, आगे के भी एग्जाम्स में अच्छे अच्छे जाएंगे। सर Exam हॉल में डाउट्स पूछ सकते हैं क्या? डाउट्स क्या, अगर कोई दिक्कत है तो टीचर से कह सकते हो, बच्चे से मत पूछना इधर उधर। अगर कोई तुम्हें दिक्कत है तो वहां जो एग्जामिनर है, सर हो या मैम हो, तो उनसे डायरेक्टली कह सकते हो। कोई तुमको दिक्कत है तो सीधे तुम एग्जामिनर से बोलोगे, कोई प्रॉब्लम है तो ठीक है, सीधे उनको बुलाओ अपने पास, या फिर मतलब उनको कहो सर, और उसके बाद बुला के उनसे डायरेक्टली कहोगे, आसपास अगल बगल बात नहीं करनी है। अगर तुम्हें डाउट है, कंफर्म है कि कुछ गलती है या दिक्कत है, तो फिर सीधे एग्जामिनर से, ये रूल है कि अगर तुम्हें लगता है कि जो Exam में कोई तुम्हें दिक्कत है तो सीधे एग्जामिनर से तुम बोलो, बच्चों से नहीं बोलना इधर उधर। सर स्कूल में आ, क्या Black Pen यूज करने को बोला है, अब कौन सा? बच्चा मैंने तुम्हें ICSE का admit card के पीछे का इंस्ट्रक्शन दिखा दिया, मतलब टाइम टेबल के पीछे का। ICSE बोर्ड की बात मानो, स्कूल की बात क्यों मान रहे हो? स्कूल थोड़ी कॉपी चेक करेगा, कॉपी चेक करेगा ICSE। ICSE के तुम्हें रूल्स में दिखाया ना मैंने अभी, तुम्हें मैंने ICSE का ही रूल दिखाया है अभी, जो मैंने जस्ट खोल के दिखाया था, किधर गया देख लो भाई, यहाँ पे ICSE का ही मैंने तुमको दिखाया था ये, यहाँ पे देख लो, ये ICSE की तुम्हारी वेबसाइट है ICSE की, इसमें नीचे ये देख लो, इसी का रूल मैंने दिखाया था तुम्हें। ये नोटिफिकेशन है, व्यू ऑल नोटिफिकेशन किया, 2023 पे गए, 2023 में तुम्हारा Exam टाइम टेबल कहाँ गया, ये रहा, ये ये Exam टाइम टेबल खोला मैंने, इसी में ही रूल दिखाया कि Blue और Black कोई सा भी यूज कर सकते हो। ये ICSE का खुद का रूल है, मेरा बनाया हुआ रूल नहीं है। ये देखो, रिमेंबर नीट हैंड राइटिंग, पहले तो ये है you may use a black और Blue, कोई सा यूज करो, Black भी यूज कर सकते हो, Blue भी यूज कर सकते हो, बट I will suggest कि Blue वाला यूज करना, Blue थोड़ा ज्यादा अच्छा लगता है देखने में। और आगे दिया हुआ है बॉल पॉइंट पेन और स्लैश फाउंटेन पेन और फॉर राइटिंग your answers. तो जब ICSE कह रहा है तो क्या गम है, ICSE चेक करेगा ना कॉपी, स्कूल थोड़ी चेक करेगा। सो, अब हम फाइनली एंड करते हैं। सर RED PEN से ना, रेड से नहीं, या तो Blue या तो Black, या तो काला पेन या तो नीला पेन, काला नीला, इनके अलावा कोई पेन मत लेके जाना। हरा पेन नहीं यूज करना है, लाल पेन नहीं यूज करना है। लेके जाओगे ऐसे मार्क्स कटेंगे ना, टीचर तुरंत वहां से छीनेगा पेन, और लिखते मिल गए RED PEN से चीटिंग माना जाएगा उसको। तो इसीलिए काला नीला दो पेन लेके जाने हैं, काला नीला, बस काले नीले में ही तुम्हारी जिंदगी है, काला नीला, नीले से लिखना आंसर ये ज्यादा अच्छा है। काला और नीला दो पेन के अलावा कोई पेन रख के मत ले जाना।